कांग्रेस अध्यक्ष से ज्यादा राजस्थान सीएम के चर्चे, भाजपा के लिए कैसे बन रहे हैं मौके? राजस्थान का नया मुख्यमंत्री कौन होगा, यह तो रविवार की शाम को होने वाले विधायकों की बैठक के बाद तय होगा। इस नए चेहरे की जितनी बेसब्री से इंतजार कांग्रेस के लोग कर रहे हैं, उससे कई ज्यादा बेसब्री से इसका इंतजार भारतीय जनता पार्टी कर रही है। नमस्कार, मैं हूं मुस्कान पांडे और आप देख रहे हैं Nazar today. चलिए बताते हैं क्या है राजस्थान का मामला। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष को लेकर होने वाले चुनाव में सबसे ज्यादा राजनीतिक गर्माहट राजस्थान में देखी जा रही है। यह गर्माहट पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष से ज्यादा राजस्थान के नए मुख्यमंत्री के चेहरे के तौर पर बनी हुई है। राजस्थान का नया मुख्यमंत्री कौन होगा, यह तो रविवार की शाम को होने वाले विधायकों की बैठक में तय होगा। इस नए चेहरे का जितना बेसब्री से इंतजार भारतीय जनता पार्टी कर रही है, उतना ही कांग्रेस भी कर रही है। दरअसल भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस में होने वाले इस बदलाव को अपने लिए फायदे का सौदा मानकर चल रही है। यही वजह है कि भाजपा न सिर्फ कांग्रेस के पल पल बदलते हुए पूरे घटनाक्रम पर ना सिर्फ नजर रखी है, बल्कि अपनी आगे वाली राजनीतिक गोटियां भी सेट कर रही है। रविवार की शाम को राजस्थान कांग्रेस के विधायकों की बैठक होनी है। बैठक में केंद्र के ऑब्जर्वर भी पहुंचेंगे, जो विधायकों के तय किए गए नए नाम को आलाकमान से चर्चा करेंगे। सूत्रों के मुताबिक इस बैठक से पहले ही कांग्रेस के नेताएं विधायकों और मंत्रियों से मनमुटाव खुलकर सामने आने लगा है। राजनीतिक विश्लेषक और वरिष्ठ पत्रकार नागेंद्र पवार कहते हैं कि वैसे ये मनमुटाव और आपसी खींचातान तो 2018 से कांग्रेस पार्टी में चल ही रही है, लेकिन राजस्थान में बदलने वाले मुख्यमंत्री के चेहरे के साथ यह अब और खुलकर सामने आ गई है। पवार कहते हैं कि दरअसल इस पूरी आपसी खींचातान और लड़ाई को सिर्फ कांग्रेस के खेमे तक ही नहीं रखकर नहीं देखना चाहिए। उनका कहना है कि राजस्थान का यह चुनावी साल चल रहा है, मुख्यमंत्री के बदलाव से आने वाले विधानसभा के चुनाव पर बहुत बड़ा असर पड़ सकता है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस के अंदर मची खींचातान को अपने फायदे के लिए भी देख रही है। राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि sachin pilot के मुख्यमंत्री बनने या किसी और चेहरे के सामने आने के साथ पार्टी में हालत पूरी तरीके से बगावती हो सकती है। भारतीय जनता पार्टी के लिए बगावती माहौल कांग्रेस के कई नेताओं को अपनी ओर खींचने में मदद करेगी। इसके अलावा ऐसी बगावती माहौल में कांग्रेस के खिलाफ अंदरूनी तौर पर बनी हवा को भारतीय जनता पार्टी अपने पक्ष में लाने की पूरी कोशिश करेगी। सूत्रों के मुताबिक कांग्रेस में अंदर ही अंदर पनप रहे नेतृत्व परिवर्तन की बगावत के साथ भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस के कई नेताओं पर पहले से ही निगाहें लगा रखी हैं। राजस्थान भारतीय जनता पार्टी से जुड़े वरिष्ठ नेता कहते हैं कि अगर कांग्रेस का कोई नेता उनके साथ आना चाहता है तो उसका हमेशा स्वागत होगा। हालांकि भाजपा के नेता का कहना है कि वह किसी भी कांग्रेस के नेता को तोड़ना नहीं जा रहे हैं, लेकिन उन्होंने यह बात जरूर कही है कि कांग्रेस के अपने अंदरूनी हालातों में भारतीय जनता पार्टी को निश्चित तौर पर आने वाले चुनावों में फायदा ही होने वाला है। राजनीतिक जानकार सुरेंद्र नाथ सहोरो कहते हैं कि चुनाव के समय नेतृत्व परिवर्तन कई बार फायदेमंद भी होती है, लेकिन इसके लिए पार्टी के नेताओं का सामंजस्य और उसकी समर्थन उक्त बदलाव के लिए बेहद जरूरी माना जाता है। हालांकि कांग्रेस के नेतृत्व परिवर्तन से पहले ही नेताओं की बात खुलकर सामने आने लगी है। ऐसे में नेतृत्व परिवर्तन के साथ 2023 में होने वाले विधानसभा के चुनाव में कांग्रेस को कितना फायदा होगा, यह तो वक्त ही बताएगा। राजस्थान में कांग्रेस की अशोक गहलोत सरकार में खाद्य मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास खुलकर नेतृत्व परिवर्तन का विरोध कर रहे हैं। वो कहते हैं यह वक्त सरकार और उसकी मुखिया के बदलने का है ही नहीं। इसकी वजह बताते हुए उनका कहना है कि जब चुनाव सिर पर है तो मुख्यमंत्री का बदलाव नुकसानदायक हो सकता है। प्रताप सिंह ने कहा कि अशोक गहलोत राजस्थान के मुख्यमंत्री बने तो इसका पार्टी को निश्चित तौर पर फायदा होगा, जबकि नेतृत्व परिवर्तन के साथ आने वाले चुनाव में मुश्किलें बढ़ सकती हैं। सिर्फ प्रताप सिंह ही नहीं बल्कि राजस्थान के स्वास्थ्य मंत्री परसादी लाल मीणा भी अशोक गहलोत को ही अपना नेता मान रहे हैं। वे कहते हैं कि अशोक गहलोत राजस्थान में न सिर्फ मजबूत चेहरा है बल्कि 2023 में सरकार के लिए जिताऊ भी होंगे। उन्होंने कहा कि अशोक गहलोत के नाम पर ही भारतीय जनता पार्टी सत्ता से दूर रहेगी। हालांकि अशोक गहलोत सरकार में ग्रामीण विकास राज्य मंत्री रमेश सिंह गुड्डा कहते हैं कि sachin pilot से बड़ा नेता राजस्थान सरकार में इस वक्त कोई नहीं है। कहना है कि sachin pilot को अब प्रदेश की कमान सौंप देनी चाहिए ताकि 2023 में होने वाले चुनाव में मजबूती से कांग्रेस को खड़ा कर राजस्थान की 5-5 साल बदलने वाली सरकार की परिपाटी को बदला जा सके। गुट्ठा ने तो यह तक कह दिया है कि इसी नवरात्र में sachin pilot की राजस्थान में बतौर मुख्यमंत्री ताजपेशी हो जाएगी। हालांकि राजस्थान में हो रहे राजनीतिक उठापटक के बीच कांग्रेस के नेताओं का कहना है कि जब नेतृत्व परिवर्तन होते हैं तो निश्चित तौर पर सहमति और असहमतियां तो बनती ही हैं। पार्टी में जुड़े एक वरिष्ठ नेता का कहना है कि राजस्थान में विधायकों की सहमति से न सिर्फ नए नेता का चयन किया जाएगा बल्कि उस नेता में पूरे भरोसे के साथ सभी विधायक और कार्यकर्ता 2023 के चुनाव की रणनीति भी बनाएंगे।
कांग्रेस पार्टी से जुड़े वरिष्ठ पदाधिकारी कहते हैं कि उनकी पार्टी का पूरा फोकस 2023 में होने वाले राजस्थान के चुनाव के साथ 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव पर बना हुआ है। रही बात विपक्षी दलों की कांग्रेस के नेताओं पर निगाह, तो उनका कहना है कि पार्टी के वफादार नेता और कार्यकर्ता हर विपरीत परिस्थिति में उनके साथ न सिर्फ खड़े हैं बल्कि पार्टी को आगे बढ़ने के लिए कदम से कदम मिला रहे हैं। अब देखना यह होगा कि अगर राजस्थान के मुख्यमंत्री कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्षा बनते हैं तो राजस्थान का कार्यभार कौन संभालता है। इस तरह की तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहिए Nazar today. नमस्कार।